उन्नीस अक्टूबर यानी आज प्रकाश का पर्व दीपावली मनाया जाएगा। दिवाली के दिन हम सब घर को रोशन कर धन की देवी मां लक्ष्मी और बुद्धि के देवता भगवान गणेश की विधि विधान से पूजा करते हैं, ताकि साल भर घर में सुख, समृद्धि और धन की कमी ना रहे। पुराणों में भी बताया गया है कि देवी लक्ष्मी का वाहन उल्लू है, इसलिए देवी लक्ष्मी रात के वक्त भ्रमण करने के लिए निकलती हैं। ऐसी मान्यता है कि साल की कुछ खास रातें हैं जब देवी लक्ष्मी पृथ्वी पर आती हैं और अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जो शख्स दिवाली की रात में जागरण कर देवी लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा आराधना करते हैं, देवी लक्ष्मी उनका घर धन धान्य से भर देती हैं। इस रात का इसलिए भी खास महत्व है क्योंकि राधा के रूप में देवी लक्ष्मी और श्री कृष्ण के रूप में भगवान विष्णु ने इसी रात को महारास किया था, इसीलिए यह श्री कृष्ण और राधा की सबसे प्रिय रात है। आपको बता दें कि दिवाली की शाम को मां लक्ष्मी की पूजा करने से पहले किसी बाहरी व्यक्ति को कोई भी चीज नहीं देनी चाहिए। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा नहीं मिलती। साथ ही साथ दिवाली के दिन समय से पहले सो जाने वालों से भी मां लक्ष्मी रूठ सकती है, क्योंकि रात के वक्त मां लक्ष्मी भ्रमण करती है। ऐसे में अगर आप घर का दरवाजा बंद करके सोते पाए जाएंगे तो लक्ष्मी का आपके घर में प्रवेश मुश्किल हो जाएगा। Viral kida news.